सो, इस वीडियो में बात करने वाले हैं कैसे आप alt lit smartwatch को स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करके कंप्लीट एक एक फीचर कैसे आप यूज़ कर सकते हो, ब्लूटूथ कॉलिंग आप कैसे यूज़ कर सकते हो, खुद का फोटो कैसे सेट कर सकते हो, वॉच फेसेस कैसे चेंज कर सकते हो, कंप्लीट एक एक फीचर आप कैसे एक्टिवेट कर सकते हो, ऑन कर सकते हो एंड यूज कर सकते हो, इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सो वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब एंड वीडियो कर दीजिए लाइक। सो चलिए फटाफट चलते हैं एंड इसको हम स्मार्टफोन से कनेक्ट करते हैं एंड एक एक फीचर को हम कैसे यूज कर, करना है देखते हैं। सो चलिए बात करते हैं alt lit smartwatch को कैसे स्मार्टफोन से कनेक्ट करें एंड कंप्लीट एक एक फीचर कैसे यूज़ करें। तो स्मार्टफोन से कनेक्ट करने के लिए सबसे पहले एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना होगा जिसका नाम है अल्ट फिट, जो कि आप स्मार्ट स्मार्टफोन पे देख सकते हो। आप ऐप स्टोर, प्ले स्टोर किससे भी डाउनलोड कर सकते हो इस एप्लीकेशन को, अल्ट फिट करके है। इसको डाउनलोड मैंने जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो मैंने डाउनलोड कर लिया है एंड इसी से जो है हम इसको कनेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लें कुछ फीचर्स जो कि आप स्मार्ट वॉच से ही यूज़ कर सकते हो बिना कनेक्ट किए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एक क्राउन बटन है, इसको आप कुछ इस तरीके से रोटेट करके घुमा के जो है अब आप वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो। इसी के साथ और हम अगर बात करें तो देख सकते हो मेन्यू इधर स्वाइप करोगे तो ओपन हो जाएगा, मेन्यू को भी आप छोटा बड़ा कर सकते हो। काफ़ी सारे सेटिंग्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे, फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे और यहाँ पे गेम का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। साथ ही बैक आते हैं, स्क्रॉल अगर आप डाउन करोगे तो यहाँ से देख सकते हो ब्राइटनेस भी आप एडजस्ट कर सकते हो, टाइमर यहाँ पे देख सकते हो, कैमरा कंट्रोल। उसके बाद सेटिंग में जाओगे, सेटिंग में display do not disturb mode, यहाँ पे वाइब्रेशन आप एडजस्ट कर सकते हो। डिस्प्ले में एक फीचर आपको देखने के लिए मिल जाता है ऑटो स्लीप का, ये कितने सेकंड बाद आपका डिस्प्ले ऑफ होना चाहिए वो यहाँ पे सेट कर सकते हो। ये बैक में आते हैं, वो बैक में आते हैं देख सकते हो वाइब्रेशन ऑन ऑफ कर सकते हो, फ़ोन रीसेट कर सकते हो। सिस्टम का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ से रीस्टार्ट, पावर ऑफ और रीसेट कर सकते हैं। वहीं बैक आते हैं, बैक आने के बाद इस साइड अगर आप स्क्रॉल करोगे तो एक्टिविटी देख पाओगे। यहाँ पे देख सकते हो sleep monitoring, heart rate monitoring, blood pressure monitoring, S P O two monitoring. यहाँ पे वेदर देख पाओगे फ़ोन से कनेक्ट करने के बाद। यहाँ से देख सकते हो गेम्स देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ से आप इसको कट भी कर सकते हो, अगर कोई ऑप्शन यहाँ से हटाना चाहो तो आप हटा भी सकते हो। ऑल्सो बात करें तो इस साइड अगर आप स्क्रॉल करते हो ऐड कंपोनेंट्स पे क्लिक करते हो, देन यहाँ पे आप ऐड भी कर सकते हो जो चाहो आप। सो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो एंड यहाँ पे कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करते हो तो स्प्लिट स्क्रीन ओपन हो जाता है। यहाँ से भी आप वेदर देख सकते हो एंड कुछ फीचर्स को यहाँ से भी आप एसेस कर सकते हो। कुछ इस तरीके का सेटिंग्स है जो कि आप, आप फीचर्स जो है जो आप स्मार्ट वॉच से यूज़ कर सकते हो बिना कनेक्ट किए। ऑल्सो इसको बीच में प्रेस करके रखोगे तो भी जो आप वॉच फेसेस कुछ इस तरीके से चेंज कर सकते हो। अब बात करते हैं अब इसको कैसे कनेक्ट करें एंड और फीचर्स कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो अल्ट फिट इस ऐप है, इसको हम ऐप को ओपन करते हैं। देख सकते हो कुछ इस तरीके से ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे अपना बायोडाटा डाल देना है, उसके बाद यहाँ पर राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा, आपको अलो कर देना है। ठीक है, सब कुछ जो भी परमिशन मांगेगा आपको अलो करना है। उसका देख सकते हो टू ऐड का एक ऑप्शन आ गया है। ठीक है, टू ऐड पे आपको क्लिक करना है। टू ऐड पे क्लिक करने के बाद वाइल यूजिंग द ऐप पे क्लिक करना है। वाइल यूजिंग द ऐप पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो सर्चिंग जो है स्टार्ट हो जाएगा। अब जो है आपका स्मार्ट वॉच सर्च होना स्टार्ट हो गया है, तो आपको कुछ देर वेट करना है, जो है आपका स्मार्ट वॉच यहाँ पे सर्च होके आ जाएगा।
सो देख सकते हैं यहाँ पे सर्चिंग में आ गया है ऑल्ट लीट करके जो हमारा स्मार्ट वॉच है यहाँ पे देख सकते हैं आ गया है। अगर आपका सर्चिंग में नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, बैक आना है। बैक आने के बाद फिर से आपको टू एड पे क्लिक करना है। ऐसे आप सर्च करोगे तो आपका जो है यहाँ पे सर्चिंग में आ जाएगा। उसके बाद आपके यहाँ पे जस्ट आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको वेट करना है, कुछ भी आपको नहीं करना है, ठीक है। आपको को, कोई भी बटन जो है प्रेस नहीं करना है, जस्ट आपको वेट करना है कुछ इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे क्लिक स्मार्ट वॉच पे जो आपने क्लिक किया उसके बाद जस्ट आपको वेट करना है। इसमें भी कहीं भी आपको टच नहीं करना है, जस्ट आपको वेट करना है। एक ऑप्शन आएगा, मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। तो आपको जस्ट वेट करना है और कहीं भी क्लिक नहीं करना है, ये चीज़ आपको खास करके ध्यान रखना है। सो, कुछ इस तरीके से आपको वेट करना है जब तक ये ऑप्शन नहीं आता है। कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा ब्लूटूथ पेयरिंग करके, तो यहाँ पे पेयर का एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। ये पेयर का ऑप्शन आएगा और पेयर पे आप क्लिक करोगे उसके बाद ही आप ब्लूटूथ कॉलिंग को आप यूज़ कर सकते हो। सो ये अगर नहीं आता है तो आपको क्या करना है, डिस्कनेक्ट करके आपके यहाँ से जो यहाँ पे आना है, यहाँ से आके आपको रिमूव करना है। अगर ये चीज़ नहीं आता है, ये पेयर का ऑप्शन नहीं आता है तो आपको रिमूव करके वॉच को जो है रीसेट करना है। रीसेट करने के लिए आपको यहाँ आना है, उसके बाद आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में जाने के बाद सिस्टम में जाओगे, यहाँ पर रीसेट का ऑप्शन है, यहाँ पे आप राइट करोगे तो ये जो है रीसेट हो जाएगा। तो आपको अगर पेयरिंग का ऑप्शन नहीं आता है, तो पेयर का ऑप्शन नहीं आता है, तो आपको रीसेट करके जो है एंड रिमूव करके एंड फिर से जो है इसको ट्राई करना है। जब तक पेयर का ऑप्शन नहीं आएगा तब तक जो है आगे कुछ नहीं कर सकते हो कॉलिंग को लेके। सो कुछ इस तरीके से आपको कर लेना है पेयर। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पे हम बीच में आ गए हैं, बीच में क्लिक करके एंड उसके बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन है। उसके बाद देख सकते हो सबसे ऊपर वॉच फेसेस का ऑप्शन है। अगर यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो देख सकते हो काफ़ी सारे वॉच फेसेस है जो कि हमारे इतने सारे जो है हमारे वॉच में है एंड वॉच से भी हम इसको चेंज कर सकते हैं। आगे बात करें तो मोर वॉच फेसेस का एक ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करके आप क्लाउड बेस्ड काफ़ी सारे वॉच फेसेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे जो कि इंटरनेट के थ्रू डाउनलोड होंगे। इंटरनेट के थ्रू जो है आप यहाँ पे देख पाओगे। तो जिस हिसाब से आपका नेटवर्क है उस हिसाब से ये लोड होगा। तो कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो। जिसको भी आपको सेट करना है तो आपको सिंपली क्या करना है, सपोज सपोज अगर मुझे इसे सेट करना है तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ। काफ़ी सारे वॉच फेसेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे जैसे कि आप देख सकते हो। एंड काफ़ी सारे इसमें अपडेट के थ्रू और भी नए नए वॉच फेसेस जो है इसमें आने आ, आते आ, आते रहते हैं। सो आप इसमें देख सकते हो। देख सकते हो हाल ही में ये फीफा वर्ल्ड कप चल रहा है तो इसका भी देख सकते हो वॉच फेसेस अपडेट होके आया हुआ है। सो अगर यहाँ पे मुझे ये सेट करना है तो इस पर मैं सिंपली क्लिक करूंगा एंड डाउनलोड पे जैसे ही क्लिक करूंगा तो देख सकते हो बैटरी जो है इसका लो है स्मार्ट वॉच का। देख सकते हो बैटरी अभी कितना है। सो देख सकते हो बैटरी काफ़ी लो है। थोड़ा सा इसको हम चार्ज कर लेते हैं, उसके बाद जो हम इस वॉच फेसेस को सेट कर पाएंगे। कम से कम आपका 50% जो है बैटरी चार्ज होना चाहिए स्मार्ट वॉच का, उसके बाद ही जो है आप स्मार्ट वॉच पे इस आप जो है वॉच फेसेस सेट कर पाओगे। तो चलिए थोड़ा सा हम इसको चार्ज कर लेते हैं। सो हमने चार्ज कर लिया है जितने में ये वॉच फेसेस सेट हो सकता है। सो उसके बाद हमें डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकेंगे अपडेटिंग यहाँ पे स्टार्ट हो गया है एंड ये परसेंटेज स्टार्ट हो गया है। जैसे ही हंड्रेड परसेंट होगा ये वॉच फेसेस वॉच पे जो है सेट हो जाएगा। सो हम वेट कर लेते हैं।
सो, यहाँ पे देख सकते हैं नाइन्टी परसेंट हो चुका है एंड अभी हंड्रेड परसेंट होने वाला है। एंड हंड्रेड परसेंट होता ही ये वॉच फेस हमारे वॉच पे सेट हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं कैसे हंड्रेड परसेंट होता है, कमाल से आराम से जो है काफ़ी बेहतरीन वॉच फेसेस जो है यहाँ पे देख सकते हो ईजिली जो है सेट हो गया है। अब हम बात करते हैं खुद का फोटो आप कैसे सेट कर सकते हो। सो कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा, वॉच फेसेस में आप आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि एडिट का ऑप्शन है। एडिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो सिलेक्ट पिक्चर्स का ऑप्शन है, ये सिलेक्ट पिक्चर्स पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका गैलरी ओपन होगा, उसमें जो भी फोटो आपका सिलेक्ट सेट करना है उसको सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपको अपने हिसाब से क्रॉप कर सकते हो। क्रॉप करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो राइट का एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद देख सकते हो कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, टाइम पोजीशन को या आपको ऊपर रखना है या नीचे रखना है उसको आप चेंज कर सकते हो। उसके बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हो कलर भी जो है आप टाइम का चेंज कर सकते हो, कुछ इस तरीके से देख सकते हो कलर आप जो है चेंज कर सकते हो। सो यहाँ पे अभी मैं टाइम को ऊपर रखता हूँ यहाँ पे एंड कलर को मैं वाइट ही रखता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे जस्ट सेव पे क्लिक करना है, सेव का ऑप्शन है, इस सेव पे आपको क्लिक करना है। सेव पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो स्विचिंग बैकग्राउंड स्टार्ट हो गया है एंड यहाँ पे देख सकते हो वॉच फेस वॉच में भी अपडेटिंग स्टार्ट हो गया है। एंड हंड्रेड परसेंट होते ही जो हमारा खुद का फोटो है ये जो है वॉच में सेट हो जाएगा। तो हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हो देखते ही देखते 80 परसेंट हो गया एंड यहाँ पे 90 परसेंट होने वाला है। एंड जैसे 100 परसेंट होता है आप देखिएगा यहाँ पे आपके सामने फ़ोटो जो है हमारा सेट हो जाएगा। सो यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी ईजिली, काफ़ी आराम से एंड काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। देख सकते हैं हमारा वॉच फेसेस जो हमने सेट कर रहे थे कुछ इस तरीके से सेट हो गया एंड इसी तरीके से आप खुद का फोटो वगैरह भी जो है सेट कर सकते हो। आगे अगर हम बात करें तो देख सकते हो बैक आते हैं एंड यहाँ पे देख सकते हो एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, इस पर अगर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद एक फ़ोन का है, इसको आपको एनेबल कर देना है एंड यहाँ से इसको एलो कर देना है। उसके उसके बाद फिर से अलो कर देना है, अलो कर देना है, जो भी परमिशन मांगे आपको अलो कर देना है। उसके बाद से जो है आप आप कॉल्स वगैरह इस पर रिसीव कर पाओगे। आगे मैं आपको लाइव भी करके दिखाने वाला हूँ। उसके बाद मैसेजेस को भी यहाँ से ऑन कर सकते हो, जो मैसेजेस वगैरह आएंगे आपके स्मार्ट वॉच पर रिसीव होंगे, यहाँ से अलो कर सकते हो। उसके बाद सोशल मीडिया का जो भी नोटिफिकेशन है, सपोज अगर मुझे व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन लेना है, इसमें अगर कोई भी आए तो इसमें रिसीव हो। उसके बाद आपको यहाँ से एनेबल करना है तो एनेबल का एक ऑप्शन आएगा, एनेबल पे क्लिक करना है। एनेबल पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा, यहाँ पे अल्ट फिट करके ऐप होगा, उसको आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑलो नोटिफिकेशन एसेस यहाँ पे आपको एनेबल कर देना है एंड फिर से ऑलो कर देना है। इतना करने के बाद उसके बाद आपको बैक आ जाना है। तो यहाँ से हम बैक आ जाते हैं एंड बैक आने के बाद उसके बाद जो भी सोशल मीडिया का नोटिफिकेशन आप चाहते हो उसको यहाँ से आप सिंपली ऑन कर सकते हो। कुछ इस हिसाब से इसको आप सोशल मीडिया नोटिफिकेशन को आप ऑन ऑफ कर सकते हो, नोटिफिकेशन वगैरह को। सो एंड आगे आपको मैं लाइव यहाँ पे कॉलिंग करके भी दिखाने वाला हूँ। उसके बाद और अगर बात करें तो अलार्म का एक ऑप्शन है, इस पर अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे अलार्म सेट कर सकते हो। इस अलार्म को ऑन ऑफ जो है आप यहाँ से स्मार्ट वॉच से भी कर पाओगे।
बैक आते हैं, यहाँ पे शटर बटन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आप के as a shutter button use कर सकते हो वॉच को। सो कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। यहाँ से हम बैक आते हैं। उसके बाद बात करें तो फेवरेट कॉन्टैक्ट्स का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ। सो अगर हम इस साइड आते हैं एंड यहाँ पे हमने एक कॉलिंग का ऐड किया है। सो यहाँ पे हम कॉलिंग का एक ऐड करते हैं। सो यहाँ पे हम आते हैं एंड अगर हम यहाँ से कॉलिंग का एक ऐड करते हैं, देख सकते हो फ़ोन कॉल ऐड कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो कॉन्टैक्ट का ऑप्शन है, इसमें कोई भी कॉन्टैक्ट अभी नहीं है। सो यहाँ से हमें ऐड कॉन्टैक्ट पे आना है, जो भी हमें कॉन्टैक्ट ऐड करना है यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आपको जो भी आपको कॉन्टैक्ट हो, सपोज अगर मुझे ये ऐड करना है तो यहाँ से मैं इसको क्लिक करके यहाँ पे डन कर दूंगा ऊपर से एंड डन करने के बाद कुछ इस तरीके से हो जाएगा। उसके बाद फिर से नीचे से आपको यहाँ पर डन कर देना है एंड डन करने के बाद देख सकते हो यहाँ पे अपडेट अपलोडिंग स्टार्ट हो गया है एंड नंबर शो हो रहा है। इसके लिए मैंने थोड़ा सा ब्लर करके रखा है, थोड़ा हाइड करके रखा है ताकि नंबर ना हो। सो यहाँ पे डन हो गया है एंड उसके बाद हमें बैक आ जाना है, ठीक है। बैक आने के बाद देख सकते हो हमने कॉन्टैक्ट सेव कर दिया एंड इस कॉन्टैक्ट को हम यहाँ से भी देख सकते हो एंड डायरेक्ट यहाँ से भी जो है इस पर क्लिक करके हम कॉल कर सकते हैं। अब आपको मैं कॉल करके दिखा देता हूँ किस हिसाब से जो है इस पे आएगा। सो चलिए हम कॉल करते हैं स्मार्टफोन पे एंड देखें कैसे नोटिफिकेशन हमारे स्मार्ट वॉच पे रिसीव होता है। सो हमने कॉल कर दिया है इस स्मार्टफोन पे एंड अभी जो है कॉल आने वाला है। सो हमने कॉल कर दिया है। सो यहाँ पे देख सकते हो कॉल कॉलिंग हो रहा है। सो देख सकते हो यहाँ पे कॉल आ चुका है कुछ इस तरीके से एंड कॉल का नोटिफिकेशन आप देख सकते हो हमारे स्मार्ट वॉच पे कुछ इस तरीके से आया है। अब रेड वाले बटन को प्रेस करके आप कॉल को डिक्लाइन कर सकते हो एंड वहीं अगर आप ग्रीन वाले को प्रेस करोगे तो कॉल जो है कुछ इस तरीके से रिसीव हो जाएगा। कुछ इस तरीके से कॉल को आप रिसीव कर सकते हो एंड वहीं अगर हम बात करें तो यहाँ से बीच वाले पे क्लिक करके कॉल को आप वापस ट्रांसफ़र कर सकते हो आप अपने स्मार्टफोन पे एंड यहाँ से आप म्यूट भी कर सकते हो उसको। यहाँ पे देख सकते हो ये ऑप्शन है, यहाँ से आप म्यूट कर सकते हो। यहाँ से वॉल्यूम भी जो है आप कम ज़्यादा कर सकते हो अपने हिसाब से। सो, यहाँ से हम बैक आते हैं एंड फिर से अगर आप इसको प्रेस कर दोगे तो कॉल जो है डिक्लाइन हो जाएगा, कॉल कट हो जाएगा। कुछ इस तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। उसके बाद अगर हम बात करें तो डायल पैड भी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, नंबर यहाँ से डायल भी कर सकते हो। रिसेंट कॉल्स में जाके यहाँ पे देख सकते हो, कॉल हिस्ट्री देख सकते हो आप। सो कुछ इस तरीके से आप जो है कॉलिंग का यूज़ कर सकते हो एंड कुछ इस तरीके से एक एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, हमेशा ये ऐप ऑन होना चाहिए एंड ये ब्लूटूथ में आप देख सकते हो कनेक्टेड दिख रहा है, ये ब्लूटूथ में कनेक्टेड होना चाहिए तभी जो है आप कॉलिंग का यूज़ कर सकते हो। सो कुछ इस तरीके से कॉलिंग को आप यूज़ कर सकते हो। आगे अगर बात करें तो अदर्स का एक ऑप्शन है, अदर्स पे अगर आप क्लिक करते हो कुछ इस तरीके से मैं क्लिक करता हूँ यहाँ पे, तो उसके बाद फाइंड डिवाइस का यूज़ कर सकते हो। फाइंड डिवाइस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो देख सकते हो वाइब्रेशन स्टार्ट हो गया है एंड कुछ इस तरह से वाइब्रेट करना स्टार्ट हो जाएगा आपका स्मार्ट वॉच।
बात करें तो टाइम फॉर्मेट को आप चेंज कर सकते हो, यूनिट सिस्टम चेंज कर सकते हो, do not disturb mode on off कर सकते हो, रिमाइंडर टू मूव यहाँ पे ऑन ऑफ कर सकते हो, म्यूजिक फ़ोन कंट्रोल यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हो, म्यूजिक कंट्रोल करना है स्मार्ट वॉच से या नहीं वो यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो, बैटरी सेविंग मोड यहाँ से भी आप ऑन ऑफ कर सकते हो। यहाँ पे आप स्क्रीन टाइम आउट यहाँ पे ऑन ऑफ कर सकते हो, कितने सेकंड बाद आपका स्क्रीन जो है ऑफ होना चाहिए। स्मार्ट वॉच से एंड स्मार्टफोन से दोनों से भी आप इसको कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ से आप स्मार्ट वॉच को रीसेट भी कर सकते हो, देख सकते हो यहाँ से रीसेट कर सकते हो, यहाँ से व्यू चेंज कर सकते हो, ड्रिंक वाटर रिमाइंडर यहाँ से देख सकते हो, heart rate monitoring on off कर सकते हो, वेदर अपडेट यहाँ से आप सेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से सिटी पे क्लिक करके आप अपना सिटी सेट कर सकते हो। सपोज यहाँ पे मैं सिटी सिलेक्ट कर देता हूँ सूरत। तो यहाँ पे आपको सर्च करना है कुछ इस तरीके से एंड सर्च करने के बाद यहाँ से कोई भी आपको जो, जो भी आपका सिटी है वो यहाँ से आपको सेट कर देना है। सो यहाँ से सपोज मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ एंड सर्च करने के बाद सपोज अभी मैं फॉर एग्जांपल कोई भी यहाँ पे सेट कर देता हूँ। सो यहाँ से मैं कोई भी सेट कर देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। सो कुछ इस तरीके से आपको सर्च कर लेना है एंड कुछ इस तरीके से आप सेट कर देना है। सो अभी मैं फ़िलहाल कोई और सेट कर दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पे आप वेदर सेट कर देख सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पे देख सकते हो वेदर जो है आप देख सकते हो, अब वेदर शो हो रहा है। सो कुछ इस तरीके से सिटी आप सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे साइकिल डेज वो, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो फीमेल हेल्थ ट्रैकिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, रिमाइंडर मोड देखने के लिए मिल जाता है, रिमाइंडर टाइम एंड कुछ इस तरीके के यहाँ पे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं जिनका आप यूज़ कर सकते हो। सो, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें, इंपॉर्टेंट सेटिंग जो आपको करना चाहिए वो मैंने आपको बताया एंड कंप्लीट कुछ इस तरीके से आप जो है इसको यूज़ कर सकते हो। और अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ से देख सकते हो, यहाँ से आप वॉइस असिस्टेंट को ऑन ऑफ कर सकते हो। अगर यहाँ पे टैप करते हो तो यहाँ पे देख सकते हो वॉइस असिस्टेंट आपका एक्टिवेट हो जाएगा आपके स्मार्टफोन पे कुछ इस तरीके से। तो कुछ इस तरीके से आप चेंज कर सकते हो, देख सकते हो सर्च करना स्टार्ट कर दिया है जो भी मैं बोल रहा हूँ अभी। उसके बाद और फीचर्स की बात करें कनेक्ट करने के बाद, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे आप वेदर देख सकते हो। ऑल्सो बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाते हैं। सपोज यहाँ पे देख सकते हो आपको टाइमर देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको क्लिक करोगे तो स्टॉप वॉच देखने के लिए मिल जाता है। इस साइड अगर हम आते हैं फाइंड माई फ़ोन का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। इसको अगर क्लिक करते हैं तो देख सकते हो स्मार्ट फोन जो है हमारा रिंग करना स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है alt fit the smart watch looking for smartphone. कुछ इस तरीके से यहाँ से हम ऑफ करते हैं एंड पीछे आते हैं। उसके बाद अगर बात करें तो यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ से आप नोटिफिकेशंस वगैरह देख सकते हो, सोशल मीडिया मैसेज वगैरह जो भी आएगा वो यहाँ से देख सकते हो। यहाँ से आप अलार्म को ऑन ऑफ कर सकते हो जैसे कि मैंने बताया। बाकी म्यूजिक कंट्रोल, कैमरा कंट्रोल वो चीज़ें यहाँ से आप कर सकते हो। S P O two monitoring यहाँ से भी आप फ़ोन को जा सकते हो, यहाँ से देख सकते हो। ऑल्सो बात करें तो देख सकते हो यहाँ से आप गेम्स वगैरह खेल सकते हो। कुछ इस तरीके से कंप्लीट आप इसको यूज़ कर सकते हो कनेक्ट करके। एंड आई होप आपको यूज़ करना आ गया होगा। बाकी कोई भी क्वेश्चन हो तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से फॉलो करके मैसेज करके पूछ सकते हैं। सो, आपने देखा कंप्लीट इसको कैसे स्मार्टफोन से कनेक्ट करके एंड एक एक फीचर को आप यूज़ कर सकते हैं। एंड आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल बनाए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप मुझे फॉलो करके मैसेज करके कोई भी क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू, जय हिंद।